हेलो दोस्तों, मैं हूँ शाहीन, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पर आज मैंने खट्टा मीठा और तीखा ठेचा बनाया, मिर्ची का ठेचा बनाया। इससे मैंने कैसे बनाया तो मेरी रेसिपी एंड तक ज़रूर देखना और मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए इसे देखते हैं मैंने इसे कैसे बनाया है। यहाँ पर मैंने हरी मिर्चियाँ ली है, इसके डंडल उतार दिए है और ये तीखी मिर्ची आप तीखी मिर्ची नहीं लेना चाहते तो आप फीकी वाली जो आती है ना, मोटी वाली, वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हरा धनिया लिया है मैंने और यहाँ पर आधा चम्मच अदरक लिया है, लहसुन भी लिया है मैंने यहाँ पर। अब यहाँ पर सूखे मसाले लिए हैं, एक चम्मच सौंफ ली है मैंने, एक चम्मच जीरा लिया है और एक चम्मच तिली और अजवाइन जो पूड़ी आती है ना, जिसका पाउच आता है ना, वो लिया है। आप अगर ये नहीं लेना चाहते तो कच्चा वाला भी अजवाइन ले सकते हैं। छोटी इलायची लेंगे, लौंग लेंगे और बड़ी इलायची भी लेंगे और कलमी का टुकड़ा भी लेंगे। तो ये सभी चीज़ें हम मिक्सर पॉट में डालकर अच्छे से पीस लेंगे। मिर्ची को आप ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर भी डाल सकते हैं। मैंने नहीं काटे हैं क्योंकि मुझे पीसना है तो मैंने ऐसे ही डाले हैं। तो यहाँ पर संभार डाल दिया है, मिर्चियाँ डाल दी है, लहसुन भी डाल देंगे और यहाँ पर ये सूखे मसाले भी डाल देंगे। तो सारे डालने के बाद में इसमें डाल देंगे नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने जितना ठेचा में नमक लगता था उतना डाला है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते। इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाल देंगे और ये सब चीज़ें अच्छे से पीस लेंगे। और शक्कर भी डाली है मैंने इसमें, एक चम्मच, आप दो भी चम्मच डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ढक्कन लगाकर इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी मिर्ची और मसालों को पीस लिया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों मैंने ठेचा को बहुत ही महीन पिसा है। अब यहाँ पर गैस पर कढ़ाई रख देंगे, इसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म होने देंगे और गर्म होने के बाद में इसमें डाल देंगे ठेचा और ठेचा को उसका मॉइस्चर ख़त्म होते तक अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर ठेचा डाल दिया है, अब इसे हल्का हल्का थोड़ा सा भून लेंगे। तो जिससे कि ये भूनने से क्या होता है कि इसकी लाइफ बढ़ जाती है। ये महीना भर, महीना या दो महीना जितने भी क्वांटिटी में हम ज़्यादा बनाएंगे तो ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। इसे आप एयर टाइट डब्बे में भरकर महीना भर, दो महीने, तीन महीने, छः महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। तो यहाँ पर मेरा जो ठेचा है ना रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर गैस बंद भी कर दिया है मैंने। तो यहाँ पर बाउल में निकाल लिया है। अब इस पर डाल देंगे तड़का, वो जीरा राई का तड़का होता है ना, वो डाल दिया है मैंने। तो यहाँ पर देखिए इसे आप रोटी के साथ में, चावल के साथ में, या फिर अक्सर घरों में नहीं कि दाल वगैरह बनाते हैं ना, दाल बेसन या फिर कोई भी सब्जी बनाते हैं तो आप ये ठेचा खा सकते हैं, आलू का पराठा के साथ में भी खा सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।